अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों, भाइयों, आप सब कैसे हो? इंशाअल्लाह आप सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो देखिए, यहाँ मेरे नए वाले घर पे जो बराबर में मतलब खेत वगैरह है तो वहाँ पर लगा हुआ था खूब सारा हरा धनिया। तो मैं आप सबको दिखा रही हूँ और इसमें से सच में बहुत प्यारी खुशबू आ रही है हरा धनिए की। छत पे मैं खड़ी थी, वहीं से आ रही थी खुशबू। और ये साइड में गोभी लगी है, मुझे नहीं पता ये कौन सी वाली गोभी है। ये देखिए इसमें गांठे गांठे सी है ना, तो आप सब मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये कौन सी वाली गोभी है, मुझे नहीं पता।
अमिताभ सब्ज़ी बना रही हूँ
और हरे धनिए में से सच में इतनी खुशबू आ रही थी, मन कर रहा था सारा ही तोड़ के अपने घर में रख लूँ, बहुत ही प्यारा लग रहा था।
अमिताभ वीडियो बना रही हूँ हरी धनिया की और मैं इसकी की हाँ और मैं उसकी हाँ।
देख लीजिए ये सारा हरा धनिया है, तो मैं यहीं से ले लिया करूँगी चटनी के लिए अपने। उसके बाद देखिए मैं यहाँ दिखा रही थी, ये बना रहे थे मसाला। तो हम तो इसको मसाला ही बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते होंगे, पर यहाँ हम तो मसाला बोलते हैं। तो मतलब लेबर तो लगी हुई थी, लेबर से बन नहीं रहा था मसाला, तो इन्होंने सोचा ला मैं मिला कर दूँ मसाला। और आज आप सबको दिखाती हूँ अपनी छत पे का, तो जा रही हूँ मैं छत पे। तो देख लीजिए मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। तो ये देखिए लिंटर तो उस दिन पड़ गया था, तो उसके बाद मैंने छत पे का आपको बिल्कुल नहीं दिखाया था, तो आज दिखाती हूँ। माशाअल्लाह देखिए कितनी बड़ी हमारी छत है। देखिए यहाँ से आप सबको दिखाती हूँ, ये देख लीजिए कितनी बड़ी छत हैगी, यहाँ से वहाँ तक वो सारी छत पे पूरी धूप है। मुझे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि हमारे यहाँ वाली छत पे बिल्कुल धूप नहीं आती है। अब तो हम यहाँ से चले ही जाएंगे, तो इस छत पे बहुत सारी धूप है। कुछ भी सुखा लो, कपड़े वगैरह और मतलब गेहूँ वगैरह कुछ भी सुखा लो, तो बहुत ही बड़ी छत हो गई है माशाअल्लाह। हम ऊपर बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा रूम बनेगा। और ये नीचे को जीना हमारा सीधा जा रहा है। तो कैसी लगी है हमारी छत? और यहाँ पर ये देखिए मसाला बनाकर ले आए थे नीचे। तो अब मैं हमारे घर में रूम में लिसाई वगैरह स्टार्ट हो गई है, तो रूम में लिसाई हो रही है। तो बस आप सबको यही दिखाया था, बस यहीं तक था मेरा व्लॉग। आप सबको कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा कमेंट्स करके। और जो लोग नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक प्यारा सा लाइक भी कर दीजिएगा, कमेंट्स ज़रूरी करिएगा, मुझे बताइएगा ज़रूर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो ये अपने हाथ से ही सारा कर रहे हैं, आप सब समझ सकते हो कि इसमें बहुत सारा पैसा लग गया, इस वजह से दूसरा मिस्त्री नहीं लगाया है, बस ये खुद से ही कर रहे हैं अपना काम।